हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब अपने ही घर पे सुरक्षित होंगे और अच्छे से होंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स आपको नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, ठीक है? आशा है कि ये नया साल हम सब के लिए अच्छी शुरुआत लेकर आएगा, ठीक है? अब इतने इतने दिन की छुट्टियों के बाद अब हम आज से अपना जो है पढ़ाई का कार्य शुरू करते हैं, ठीक है? आज हमारी जो है वो hindi की कक्षा है। सो आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने यहाँ पर जो है कुछ व्यंजन लिखे हैं, क से लेके श्र तक, ठीक है? इन व्यंजनों को जो है मैंने, आप देखिए, तीन अलग अलग आकृतियों में जो है वो इन आकृतियों में मैंने इन्हें कवर किया है। जैसे ये क को मैंने स्क्वायर में इस चकोर शेप में जो है वो कवर किया है। इसी तरह फ को भी मैंने चकोर शेप में कवर किया है। और ख, ग, घ, च, ज, झ, ञ, है ना, त, थ, ध, न, प, ब, भ, म, ये जो लाल कलर से इन्हें मैंने सर्कल के अंदर कवर किया है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ जो व्यंजन है उन्हें मैंने, जैसे ये है अंगा, च, ज, सॉरी, ड़, ठीक है, ट, ठ, ड, ड़, इन सबको मैंने इस ट्रायंगल के अंदर कवर किया है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इन सबको मैंने इनके अंदर इसलिए लिखा है क्योंकि इन्हें मैं आपको बताऊंगी आज हम जो है इन्हें क्या कहते हैं। जैसे जो स्टूडेंट्स जो ये सर्कल के अंदर, इस गोले के अंदर जो व्यंजन है, इन्हें हम कहते हैं पाई वाले शब्द। पाई क्या होती है? जो इनके पीछे ये रेखा लगी है, ये जो डंडा लगा है इनके पीछे, जैसे ख के पीछे है, ग के पीछे है, घ के पीछे ये वाला जो डंडा है, ठीक है। जिन शब्दों के पीछे ये डंडा लगा होता है, ये रेखा लगी होती है, इन इन शब्दों को हम पाई वाले शब्द कहते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए ये है क और ये है फ। इन शब्दों में जो पाई है वो बीच में लगी है और पीछे इनके इस तरह से हुक बना है, ठीक है। ये हुक जैसे बने हुए हैं, है ना। जो इनके ये पाई, पाई से बाहर को जो ये भाग निकला है इसे हुक, तो इन्हें हुक वाले शब्द कहते हैं, ठीक है। और बाकी सब जो है वो आपके नॉर्मल व्यंजन है, ठीक है? इनमें ना कोई पाई है और ना ही किसी तरह का कोई हुक लगा है। तो स्टूडेंट्स, ये जो मैंने आपको बताया कि ये पाई वाले शब्द हैं, ये हुक वाले शब्द हैं और ये बिना पाई वाले शब्द हैं, ये आज मैंने आपको इसलिए समझाया क्योंकि आज हमारा जो टॉपिक है वो है आधे अक्षर वाले शब्द, ठीक है? मतलब कि व्यंजनों को जो हमारे क से श्र तक के अक्षर हैं उन्हें हम आधे, उनके, उनका, उनके आधे रूप को हम किस तरह से लिखते हैं वो हम आज हम पढ़ेंगे, ठीक है? तो आज जो है सबसे पहले हम पाई वाले शब्दों को करेंगे। तो पाई वाले शब्दों में हमने देखा था कौन कौन से थे, ख, ग और पाई क्या है, ये जो इनके पीछे का कि ये रेखा होती है इसे पाई बोलते हैं। तो इनमें कौन कौन से शब्द हैं, ख, ग, घ। पहले हम इन शब्दों का देखते हैं कैसे। जैसे ये है ख, ये आपका पूरा ख है, इसका, इसकी पाई को हटा के जो है हम आधा शब्द लिखेंगे इस तरह से। ये है ख का आधा रूप, ठीक है। इसी तरह ये आपका ग है, इसका हम पाई हटाएंगे तो ये इसका आधा रूप बनेगा। अब जब ख, ख का हमने आधा रूप लिखा है, इसे हम शब्द में किस तरह से लिख सकते हैं, देखिए। अब एक शब्द, शब्द लिखते हैं, त, ख, त, आ, त, ख, ता, तख्ता। स्टूडेंट्स, जब हम आधे व्यंजन, व्यंजन को बोलते हैं तो उससे हम लंबा नहीं खींचते हैं। अगर हम इसे लंबा खींचते हैं तो हम बोलते हैं तख ता, तख्ता, लेकिन हमें इसे आधा बोलना है, इसलिए हम इसे छोटा, इसकी, इसकी जो ध्वनि होगी वो बिल्कुल छोटी रहेगी, तख्ता, तख्ता, ठीक है, तख्ता। तो ख जल्दी से खत्म हो जाएगा और एकदम से ता की आवाज आ जाएगी। इसी तरह से अब है ग, तो ग को हम लिखेंगे ग वाला। अगर स्टूडेंट्स इसे पूरा ग, यहाँ पर पूरा ग होता तो ये होता ग वाला, ग वाला, लेकिन यह है ग्वाला। देखिए हमने एकदम से बोला ग्वाला, लेकिन अगर यहाँ पर पूरा पूरा यहाँ पर ग होता इस तरह से तो हम बोलते ग वाला, ठीक है, इस तरह से। लेकिन हमने इसे ग वाला नहीं बोलना है, हमें इसे बोलेंगे ग्वाला। तो ग की जो आवाज है वो बिल्कुल छोटी कम आएगी और वाला, वाला की आवाज ज्यादा आएगी, ग्वाला, ठीक है, इस तरह से। अब देखिए नेक्स्ट है घ। अब घ का जो है वो आधा रूप है इस तरह से, इसकी हमने पाई हटा दी है और अब इसका शब्द जो बनेगा वो है व में छोटी मात्रा वी, घन, विघन। अब अगर हमें इसे पूरा बोलना है तो ये बनेगा विघन, इस तरह से विघन। लेकिन हम इसे इस तरह से नहीं पढ़ते हैं क्योंकि ये आधा है, इसलिए हम पढ़ेंगे विघन। विघन, घ के, घ की साउंड थोड़ी और न की ज्यादा, विघन, इस तरह से, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है हमारा च, च, झ, आइया। अब इससे कौन से शब्द बनते हैं देखिए, च, च का, च की पाई को हटाया तो अब बनेगा ब। अब यहाँ पर आधा च और फिर पूरा च और आ की मात्रा, तो ब चा, बच्चा। इसमें जो ये आधा च है उसकी आवाज जो ध्वनि है वो कम है और चा की ज्यादा है, बच्चा, है ना। अगर पूरे पूरा च होता तो हम इसे पढ़ते हैं ब च आ, ब च चा, ब च चा, बच्चा, है ना। लेकिन ऐसे नहीं होगा, बच्चा, ठीक है। तो इस तरह से ये बना बच्चा। अब इसी तरह से आगे है ज। ज की पाई को हटाएंगे तो ये इस तरह से लिखा जाएगा, आधा ज, और इसका शब्द बनेगा ज्वाला। ज्वाला, जिस तरह से ग्वाला उसी तरह से ज्वाला। ज कम, ज की आवाज कम और वाला की ज्यादा, ज्वाला, ठीक है। अब है छ। स्टूडेंट्स, इसी तरह से अब देखिए ये है झ, झ का आधा रूप ये इस तरह से ई और ऐसे, ये है झ का आधा रूप। इसका शब्द बनेगा झ झज्जर, झ झर। तो इस झ की आवाज कम आएगी, झझर, झझर, ठीक है। ये है झ का आधा रूप। अब उसके बाद हम देखेंगे, अब है यहाँ देखिए अण, अण का ये है अण, अण की पाई हट जाएगी तो सॉरी स्टूडेंट्स, अण की पाई हटके सिर्फ ये रह जाएगा, ये नहीं होगा। ये है अण का आधा रूप, ठीक है। तो इसे हम पर, इसका शब्द बनेगा कंठ, कंठ, ठीक है, कंठ। अब नेक्स्ट है त, थ, ध, न। अब देखिए ये है त और त का आधा रूप ये इस तरह से पाई हटा के, और इसका शब्द बनेगा पत्ता पत्ता पत्ता। अगर पूरा होता तो पत, प, त, ता, प, त, ता। लेकिन हम इसे आधा पढ़ रहे हैं इसलिए पत्ता, ठीक है? अब देखिए, अब है थ। थ का पाई हटा के ये इसका आधा रूप हो गया। अब हम इसे लिखेंगे प, थ, पथ्य पथ्य पथ्य, ठीक है? ध। ध ध का आधा रूप पाई हटा के ध। अब है ध्वज ध्वज ध्वज, ठीक है, इस तरह से। न न का आधा रूप पाई हटा दी और अब ये बनेगा न्याय न्याय। न याय याय, इस तरह से नहीं बोलेंगे, न्याय, एकदम से, न कम और याय, न्याय, ठीक है। प प का आधा रूप ये हुआ। अब हम लिखेंगे ग, आधा प प, पूरा प, आधा प और पूरा प, गप गप, ठीक है। इस तरह से स्टूडेंट्स जो पाई वाले व्यंजन है उनका आधा रूप इस तरह से लिखा जाता है, उनकी पाई हटा दी जाती है और आगे के जो जो भाग होता है उसे हम आधा व्यंजन के रूप में प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो हुक वाले शब्द हैं, हुक वाले शब्द कौन से थे? क, हुक क्या हुआ स्टूडेंट्स? ये जो इनके बीच में पाई है और उसके बाद का जो हिस्सा है, जैसे ये क के ये बाद का हिस्सा और फ के बाद का ये वाला हिस्सा, तो इसे हुक वाले शब्द बोलते हैं। तो इनमें क्या है, अगर हम इनकी पाई को हटाएंगे तो ये व्यंजन क्या है, बिखर जाएंगे। बिखर जाएंगे मतलब खुल जाएंगे, उनका कोई अस्तित्व नहीं रहेगा, उनका कोई मतलब नहीं रहेगा। तो हमें इनके पाई नहीं हटाएंगे, हम इनका ये हुक हटाएंगे, ठीक है। तो किस तरह से शब्द बनेगा देखिए, ये है आपका क और क का आधा इस तरह से, ये हमने इसके पीछे का हुक हटा दिया तो ये क का आधा रूप है और इसका जो शब्द बनेगा वह है क्या, क्या। इसी तरह से ये फ है, फ का आधा शब्द है इस तरह से, ये हम इस तरह से बनाएंगे तो फ का आधा है लु, फ, त, लुफ्त लुफ्त, या आप मुफ़्त मुफ़्त भी हो सकता है, ठीक है? तो इस तरह से क या ये हुक वाले शब्द हैं, इन्हें इस तरह से लिखा जाता है, इन दोनों को इनके हुक हटा के, ठीक है? अब है स्टूडेंट्स जो जो है वो बिना पाई वाले और बिना हुक वाले शब्द हैं, जैसे अंगा, छ, ट, ड, ड़, ढ, ड़, है ना, द, इस तरह से इन शब्दों में जब हम स्टूडेंट्स आधे व्यंजन लिखते हैं तो उनमें हम हलंत का प्रयोग करते हैं, तो वो किस तरह से होगा देखिए। जैसे स्टूडेंट्स यहाँ पर सबसे पहले है छ, ठीक है, छ, ये है छ, तो छ का आधा जो शब्द होगा उसे ऐसे छ लिखेंगे और उसके नीचे हम हलंत लगाएँगे। इससे पता चलता है कि यह आधा है, ये आधा व्यंजन है और इसका शब्द जब बनेगा तो उसे हम लिख सकते हैं जैसे इसी तरह से स्टूडेंट्स ये ट है, ट का आधा जो अक्षर होगा उसके नीचे हम हलंत लगाएँगे ट के नीचे, तो ये आधा अक्षर बन जाएगा। और ट का जो है वो हम लिख सकते हैं शब्द जैसे ल टू, लट्टू, ये आधा ट है इसलिए ट की आवाज कम आ रही है, टू की ज्यादा, लट्टू, ठीक है। इसी तरह से देखिए ये ठ है, इनमें कोई पाई नहीं है इसलिए इनकी पाई की जगह हलंत लगा के बताते हैं कि ये आधा है, लट्टू, तो इसका बनेगा प ठ्य, पठ्य, ठीक है। ये फिर है ड, ड का आधा अक्षर है, इस तरह से हलंत लगा दिया, ये बनेगा ग ढा, गड्ढा, गड्ढा, ठीक है। ढ, ये हो गया ढ का आधा अक्षर, तो हम इसे लिखेंगे बूढ़ा, बूढ़ा, है ना स्टूडेंट्स। इस तरह से आप देख सकते हैं कि जिन जिन व्यंजनों में पाई नहीं है उससे हम किस तरह से प्रयोग कर सकते हैं। अब जैसे आपका है ह, ह को भी इसी तरह से हम प्रयोग करेंगे और इसका शब्द बनेगा ची भा, जीवा जीवा मीन्स जीव, ठीक है? अब है स्टूडेंट्स आपका र। तो स्टूडेंट्स र में, र को हम जो है, र र का जो आधा शब्द होता है उसे रेफ की मात्रा भी बोलते हैं और पदेन की मात्रा भी बोलते हैं। तो र को आधा अक्षर हम ऐसे ऊपर लगाते हैं या फिर इस तरह से पैर में, इस तरह से पैर में भी लगाया जाता है। मैंने आपको ये रेफ की मात्रा और पदेन की मात्रा सिखाई थी, ये दोनों तरह से प्रयोग हो सकता है। जैसे इसके र का र का जब आधा वर्ण है उसे हम लिखेंगे कर्म, इस तरह से कर्म। अगर ये पूरा र होता तो इसे पढ़ते कर्म करम, लेकिन हम पढ़े हैं कर्म, एकदम से फटाफट से गर्म, है ना, इस तरह से। और ये तो हो गया आपकी रेफ की मात्रा, जो सिर के ऊपर लगी है ये है रेफ की मात्रा। लेकिन जो पदेन की मात्रा होती है वो इस तरह से लगती है, रा, श, ट और ट के पैरों में इस तरह से र, राष्ट्र राष्ट्र, है ना। तो ये है पदेन की मात्रा। इसे हम र की, र का जो आधा व्यंजन है उसके हम हम उसे इस तरह से रेफ की मात्रा के रूप में लिखते हैं या पदेन की मात्रा के रूप में लिखते हैं। तो स्टूडेंट्स इस तरह से आज मैंने आपको आधे अक्षर के जो है वो शब्द, आधे अक्षर किस तरह से लिखे जाते हैं और उन्हें शब्दों में किस तरह से प्रयोग किया जाता है वो मैंने आपको सिखाया। जो पाई, जो ये शब्द हैं जिनके पीछे रेखा होती है, इन्हें हम पाई वाले शब्द कहते हैं और इनकी पाई को हटा के इस रूप में हम इन्हें आधा आधा लिख सकते हैं। ठीक है, ये मैंने आपको यहाँ पर सिखाया। फिर है ये हुक वाले शब्द, जैसे क और फ, तो इनमें हम पाई नहीं हटाते हैं, इनके हुक को हटा के हम इन्हें आधा अक्षर बनाते हैं, आधा शब्द बनाते हैं। तो उसे हम इस तरह से लिखते हैं, क्या, लुफ्त या मुफ्त। ठीक है, फिर जो है, जो ऐसे व्यंजन है जिनमें ना तो पाई है और ना ही हुक है, तो उन व्यंजनों को हमने किस तरह से लिखा, उनके नीचे हलंत लगा के। जैसे छ के नीचे हलंत लगाया तो ये आधा अक्षर बना, ट के नीचे हलंत लगाएंगे तो ये आधा ट बनेगा, ठ के नीचे हलंत लगाएंगे तो ये आधा ठ बनेगा। इसी तरह से ये सारे शब्द हैं। और एक र है जिसे हम जो है जब हम आधा लिखते हैं तो उसमें हम या तो रेफ की मात्रा के रूप में लिखते हैं या पदेन की मात्रा के रूप में लिखते हैं। तो रेफ की मात्रा में हमने उसे इस तरह से लिखा, व्यंजन के ऊपर जो है र लगेगा रेफ की मात्रा, तो ये बनेगा कर्म, गर्म। और जब हम र पदेन के रूप में लिखते हैं तो ये इस तरह से राष्ट्र बनता है। ठीक है स्टूडेंट्स, I hope कि आपको ये आधे अक्षर वाले शब्द समझ में आए होंगे और इनका प्रयोग किस तरह से करना है वो भी समझ में आया होगा। अब आपको इसी के आधार पर आपकी वर्कशीट करनी है, वो अब आप देखिए कि आपको किस तरह से करनी है।
सो स्टूडेंट्स, ये है आपकी आज की वर्कशीट जिसे आपको करना है। उसमें देखिए पहला प्रश्न है आपका, आधे अक्षर को जोड़कर शब्द बनाओ। ठीक है, यहाँ पर बीच में कुछ आधे अक्षर दिखाई दे रहे हैं, आपको इन्हें जोड़ना है और शब्द बनाना है। और वो आप किस तरह से करेंगे, देखिए म आधा क का, क्या बनेगा? मक्का। मक्का। आधे क की आवाज कम आ रही है और का की ज्यादा आ रही है, मक्का। ठीक है, फिर है र आधा क त, रक्त। ठीक है, then ब चा, बच्चा। च की आवाज ना आके चा की आवाज ज्यादा आ रही है, तो च जो है वो इसकी ध्वनि बिल्कुल छोटी होगी, बच्चा। पुष्प, पुष्प। श की ध्वनि कम, प की ज्यादा, पुष्प। ठीक है, लड्डू, लड्डू। र आधा स सी, र सी, रस्सी। इस तरह से स्टूडेंट्स ये जो शब्द हैं आपको लिखने हैं और इन्हें लिखने का अभ्यास करना है। अब आगे है आधे अक्षर वाले छह शब्द लिखिए। तो आपके, आपको आधे अक्षर वाले कोई भी छह शब्द लिखने हैं, उसमें आप लिख सकते हो जैसे पक्का, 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 अच्छा, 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 ज्वाला, ज्वाला, खट्टा, खट्टा, पुण्य, ध्यान। ठीक है, इस तरह से जो है आप ये छह शब्द लिख सकते हैं, या इसके अलावा भी आपको अगर कोई शब्द आते हैं तो वो आप लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए अगला आपका तीसरा प्रश्न है, चित्र पहचान कर नाम लिखिए। यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं, ये सारे चित्र वो हैं जिनमें आपको आधे अक्षरों का प्रयोग करना है। तो सबसे पहले है ये आपको hindi में क्या है, पत्ता। पत्ता, इस तरह से हम लिखेंगे पत्ता। फिर ये है बिल्ली, बिल्ली। ठीक है, अब है पुष्प। पुष्प। लट्टू। लट्टू। ध्वज। ध्वज। ठीक है, ग्यारह, ये hindi का ग्यारह है और ये हमने इंग्लिश में लिखा है। ग्यारह ग्यारह। प्याज प्याज। रस्सी रस्सी। ठीक है स्टूडेंट, इस तरह से आपको ये आधे व्यंजन वाले शब्दों को करना है और इस वर्कशीट को कर, करना है और इसको, इसे आपको टाइम से सबमिट करना है। ठीक है, इन आधे अक्षर वाले शब्दों को बोलने का, लिखने का और पढ़ने का आप घर में अभ्यास करेंगे। ठीक है, और जहां पर आपको समझ नहीं आएगा वो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और इसे समझ सकते हैं। ठीक है, thank you and have a good day.